चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा 2.8 प्लस का 5.2 डिवाइड में 1.3 इंटू में 2, फिर ये ब्रैकेट के अंदर है माइनस का 6 इंटू में 3 डिवाइड 8 प्लस का 2। तो जब भी इस प्रकार का क्वेश्चन आता है तो हम क्या करते हैं, बोडोमास रूल यूज़ करते हैं। बोडोमास का मतलब क्या होता है, सबसे पहले ब्रैकेट के अंदर जो वैल्यू है उसको सॉल्व कीजिए, उसके बाद अगर कहीं आपको ऑफ लिखा हुआ मिल रहा है यानी हिंदी में कहा उससे गुना कर दीजिए, फिर भाग यानी डिवाइड कीजिए, फिर मल्टीप्लाई, फिर प्लस, फिर माइनस कीजिए। तो चलिए आइए सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। तो यहाँ पर देखिए 2.8 तो मेरे पास में ये वैल्यू दे रखी प्लस का, ब्रैकेट के अंदर दे रखा है मुझे आपका आपका 5.2 और ये तेरह चौके बावन, यानी कि इसको तो ये आ जाएगा आपका 1.3 और ये इंटू में 2 हो जाएगा आपका, माइनस का 6 इंटू में आपका 3 है, डिवाइड बाय में 8 हो जाएगा और प्लस का 2 ये वैल्यू हो जाएगी आपकी। तो तेरह चौके बावन यानी चार दुनिया 2.8 प्लस का आपका कितना हो जाएगा 8 माइनस का, माइनस का ये होगा दो तिया छः और दो चौक आठ, यानी कि माइनस का नाइन बाय में फोर प्लस का आपका ये टू आ जाएगा, ठीक है। तो ये आठ और दो दस, जब इसमें दस जोड़ूंगा तो ये आ जाएगा ट्वेल्व पॉइंट मेरे पास में एट माइनस का नाइन बाय में फोर। तो नाइन बाय में फोर, नाइन बाय में फोर यानी कि चार, नाइन बाय में फोर यानी कि चार दूनी आठ, आठ तो मेरे पास एक बचेगा, एक बचेगा, यहाँ पे पॉइंट लगाऊंगा जीरो होगा, चार दूनी आठ, आठ तो दो बचेगा जीरो, चार पंजे बीस यानी कि टू पॉइंट टू फाइव, तो ये मेरा फाइव बचेगा, सात में दो पाँच बचेगा, यहाँ पर पाँच बचेगा और यहाँ पर मेरे पास कितना बचेगा आपका ये जीरो बचेगा और ये वन बचेगा, यानी कि ऑप्शन डी जो होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। I hope आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।